हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप कैसे हो? उम्मीद है आप सब अच्छे हैं। Welcome back to my channel. मैं हूं खैरुल और आज आपके सामने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ लेके आया हूं जो है neet 2020 counselling process. सारे राउंड में यहाँ पे आपको बताने वाला हूं डिटेल में, स्टेप बाय स्टेप क्या क्या करना चाहिए, कौन सा स्टेप में अगर आप ज्वाइन नहीं करोगे तो क्या होने वाला है, अगर रिपोर्ट करोगे तो क्या होने वाला है, सारे चीज़ डिटेल में आपको आ, मैं बताने वाला हूँ। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको पूरा चीज़ समझ में आ जाएगा, है ना। अगर वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि बहुत सारे चीजें यहाँ पे मिलते रहता है। एक बार मेरा यूट्यूब चैनल को विजिट करो तो आपको पता चल जाएगा क्या-क्या चीजें यहाँ पे मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों आप जानते हो हमारा जो काउंसलिंग neet 2020 का काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। पहले ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अक्टूबर स्टार्ट होने वाला था, फिर इसको पोस्टपोन करा गया बिकॉज ऑफ टेक्निकल इशू, मैंने भी आपको अपडेट करा था। उसके बाद 28 से आप दोबारा वो चालू कर दिया, शेड्यूल रिशेड्यूल किया है। तो बाकी सब कुछ सेम है, जो आपका डेडलाइन है, बाकी एवरीथिंग is same, but यहाँ पे सिर्फ 28 अक्टूबर से स्टार्ट होगा ये बोला है। 28 अक्टूबर से यहाँ पे स्टार्ट होगा, फिर आपको खत्म होगा first round to second October, second November तक, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे देखो schedule for online counselling allotment process for NEET 15% AIQ deemed central universities, AIIMS, jipmer, AFMC जो MBBS and BDS seats 2020। तो ये आपको पूरा शेड्यूल बताया गया है। तो सबसे पहले हमारा होता है राउंड नंबर 1। सो पहला राउंड में क्या होगा, 28 अक्टूबर से 2 नवंबर तक आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। वो टाइम लिमिट आपको दिया हुआ है 3 PM बच्चों, ये चीज आपके दिमाग में रखना, ये सर्वर टाइम है, ठीक है। अगर आप उसके बाद में अगर रजिस्ट्रेशन करोगे तो क्लोज दिखाएगा आपको जो फर्स्ट राउंड वाला। तो उसके बाद आपको एक्चुअल में क्या होता है, यहाँ पे स्टेप्स आता है क्या क्या करना पड़ता है। फिर पेमेंट का भी बारे में बात कर लेते हैं। पेमेंट आपको यहाँ पे एंड जो आपका चॉइस फिलिंग या फिर लॉकिंग, ये आपको सेकंड नवंबर तक ही करना है। जो लॉकिंग है आपको यहाँ पे देखो till 11:59 PM as per server time. So आपको यहाँ पे बताया जा रहा है payment facility will be available from 28 October till second November 2020 up to 7 PM as per server time. तो ये चीज आपके दिमाग में रखना है, 7 बजे तक ही आपको पैसा लिया जाएगा, उसके बाद आपको पैसा नहीं दे सकते हो। फिर चॉइस लॉकिंग के बाद आ रहा है, choice locking will start at 3 PM of second November 2020 till 7 PM of second November. तो ये आपका फर्स्ट राउंड को जो आपका काम था वो आपने कर लिया, रजिस्टर कर लिया, पेमेंट कर लिया, चॉइस फिलिंग कर लिया। उसके बाद जो काम होता है वो एमसीसी करता है, जो मेडिकल काउंसलिंग कमेटी है। तो वो क्या करता है, प्रोसेसिंग करता है, सीट अलॉटमेंट करता है, और सीट अलॉटमेंट में वो 2 दिन लगा रहा है, जो थर्ड नवंबर एंड फोर्थ नवंबर। उसके बाद फिफ्थ नवंबर को आपको रिजल्ट दे देगा, एक दिन का वक्त है।
उसके बाद आपको फिफ्थ नवंबर के बाद जो सिक्स्थ नवंबर आता है वहां से आपको ट्वेल्थ नवंबर तक आपको रिपोर्ट करना है। तो उस सिचुएशन में आपको क्या-क्या जरूरत है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाना है, पैसा ले जाना है, ये सारे चीज मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा। रिपोर्ट करते वक्त आपको डॉक्यूमेंट चाहिए। यहाँ पे ऑनलाइन प्रोसेस है, इसलिए यहाँ पे कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करने का जरूरत नहीं है बच्चों। लेकिन अब जब कॉलेज में रिपोर्ट करोगे तो आपको सारे डॉक्यूमेंट्स का जरूरत है। क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स का जरूरत है इसके बारे में भी मैंने बात कर लिया, फिर भी इस वीडियो में मैं इसको इंक्लूड करा, जल्दी जल्दी उसको भी खत्म कर लेंगे। अब उसके बाद आता है, देखो ट्वेल्थ नवंबर तक ये खत्म हो चुका है अपना रिपोर्टिंग। उसके बाद सेकंड राउंड चालू होगा। सेकंड राउंड चालू होगा एटीन्थ नवंबर टू ट्वेंटी सेकेंड नवंबर तक, वो टाइम आपको यहाँ पे दिया हुआ है। फिर अगेन वही नाइनटीन से आपको यहाँ पे देखो अपना जो पेमेंट है वो पेमेंट कर सकते हो, चॉइस फिलिंग को आप लॉक कर सकते हो, ये सारे डिटेल आपको यहाँ पे बताया है। Then again यहाँ पे सीट अलॉटमेंट चालू होगा ट्वेंटी, ट्वेंटी थर्ड नवंबर से ट्वेंटी फोर्थ नवंबर तक। Then twenty fifth नवंबर को आपको दोबारा रिजल्ट देगा और रिजल्ट आपको ईमेल या फिर एसएमएस के थ्रू आप जब मोबाइल आप जब अपना फॉर्म फिलअप करोगे, रजिस्टर करोगे, उस सिचुएशन में आपका एक्टिव मोबाइल नंबर और एक्टिव ईमेल आईडी देना जरूरी है बच्चों, क्योंकि आपको ईमेल के थ्रू इन लोग कांटेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको अगेन रिपोर्ट करना है, सात दिन का समय दिया गया है तो सात दिन में आपको रिपोर्ट करना है। उसके बाद ये फर्स्ट एंड सेकंड काउंसलिंग के बाद आपका जो AIQ का जो 15% सीट्स था वो सारे खत्म हो चुका है। उसके मतलब उसके बाद कोई यहाँ पे सीट अलॉटमेंट नहीं होगा, वही दोनों काउंसलिंग में दोनों राउंड पे ही खत्म हो जाएगा। उसके बाद एक आता है मॉपअप राउंड, जो आपको specially central universities, deemed universities, AIIMS, JIPMER only उन लोगों के लिए होगा, बाकी जो भी कॉलेजेस है उसके लिए नहीं हो रहा है। वो आपका चालू होगा tenth of December to fourteenth December, ये आपको डेट दिया हुआ है, पांच दिन का समय है, उस सिचुएशन में आपको रजिस्टर करना है वगैरह वगैरह चीजें मैं डिटेल में बताऊंगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अगेन लॉक करना है, फिर आपको टाइम दिया जाएगा, सीट अलॉट किया जाएगा, फिर रिजल्ट बताया जाएगा, फिर आपको अगेन रिपोर्ट करना है। बात समझ में आ रहा है। उसके बाद फिफ्थ पॉइंट जो यहाँ पे बताया जा रहा है, transfer of non reporting and non joining vacant seat to deemed central university, AIIMS, JIPMER for stray vacancy. ये यहाँ पे आपको अलग से रजिस्टर आप नहीं कर सकते हो। इन लोग जो एम्स हो गया, jipmer हो गया, ड्रीम्ड यूनिवर्सिटीज हो गया, इन लोग खुद अपने हिसाब से अपना जो भी जिस बच्चे को बुलाना चाहते हैं वो अपना हिसाब से हो जाएगा। तो ये बच्चों अपना हुआ शेड्यूल। अब इस शेड्यूल से आपको पता चला कि कब तक आपको काम करना है। जैसे कि आज आपको ट्वेंटी नाइन्थ या फिर थर्टी हो गया, तो मैं ट्वेंटी नाइन्थ को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, है ना, सो थर्टी हो गया मान लो, तो thirty, thirty one, then one and two, आपके पास चार दिन है। अभी तक आपने नहीं करा तो इस वीडियो को देख के आराम से करो, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। मैं डिटेल बताऊंगा आपको क्या क्या करना है। अगर आप नहीं करोगे, यहां पे पार्टिसिपेट नहीं करोगे फर्स्ट राउंड में तो क्या होगा, ये भी मैं आपको यहाँ पे आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं। आगे देखते हैं बच्चों, यहाँ पे जो स्टेप्स है वो सारे स्टेप्स के बारे में हम बात करेंगे।
सबसे पहले देखो neet 2020 counselling जो प्रोसेस है उसमें पाँच स्टेप है। एक हो गया आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है वो मैं आपको बताऊँगा। फिर आपको फी पेमेंट, अब कितना फी आपको यहाँ पे जमा करना चाहिए, वो रिफंडेबल है या नॉन रिफंडेबल है, इसके बारे में मैं बात करूँगा। फिर आपको यहाँ पे चॉइस फिलिंग, यहाँ पे आपको चॉइस फिल करना है और उसके बाद उसको लॉक भी करना है, ठीक है। उसके बाद आपको सीट अलॉट किया जाएगा, then reporting है। तो ये पाँच स्टेप जो है वो आपके हिसाब से चलेगा। और ये आप जो आपका लिमिट है या आपका जो सात दिन का वक्त दिया हुआ है सेकेंड नवंबर तक, ये आपको कंप्लीट कर लेना है। फर्स्ट राउंड वाले को बात कर रहा हूं। उसके बाद इन लोग देगा, ये हो गया आपका एमसीसी वाले करने वाले हैं, बट ये आप खुद करोगे, ठीक है। ये तीनों स्टेप आप खुद करोगे और रिपोर्टिंग भी आप खुद करोगे, राइट। तो रिपोर्टिंग आपको उस कॉलेज में जाना पड़ेगा। तो ये हमारा पाँच स्टेप है, वो एक एक करके हम यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहले हमें रजिस्टर करने के लिए mcc.nic.in पे जाना है। यूजी मेडिकल काउंसिल बोल के एक आपको एक कॉलम दिखेगा या फिर आपको एक बटन दिखेगा, उस बटन में क्लिक करना है और आपको नीचे यहाँ से लेफ्ट साइड में आपको एक न्यू रजिस्ट्रेशन ऑप्शन दिखेगा, तो उस न्यू रजिस्ट्रेशन ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और फिर आपको सारे डिटेल यहाँ पे फिल करना है, रोल नंबर, पासवर्ड वगैरह आपको यहाँ पे प्लेस करना है। तो ये आपका इनिशियल फेज ऑफ रजिस्ट्रेशन हुआ, अभी तक रजिस्ट्रेशन कंफर्म नहीं हुआ बच्चों, तो ये हुआ। उसके बाद आपको क्या करना है, अगेन वो अपने पासवर्ड दे दिया, इन लोग के मेल के थ्रू ओटीपी देंगे, जो नंबर आप यहाँ पे दोगे तो वो नंबर वैलिड होना चाहिए। उसके बाद अगेन आपको रजिस्टर वेरीफाई करना है, कंफर्म रजिस्ट्रेशन करना है, तो mcc.nic.in पे जाना है, अगेन यूजी मेडिकल काउंसलिंग में जाना है, कैंडिडेट लॉगिन, इस बार कैंडिडेट लॉगिन, पहले वाले में क्या कर रहे थे आप, न्यू जो रजिस्ट्रेशन था, अब यहाँ पे कैंडिडेट लॉगिन, अपना रोल नंबर एंड पासवर्ड डालोगे और उसके बाद आपको सारे डिटेल भरना है, वेरीफाई करना है, मतलब चेक करना है, रिव्यू करना है कि जो आपने डाला है वो सारे सही है कि नहीं, नीट में कितना मार्क्स आ रहा है या फिर आपका नीट का जो रोल नंबर कितना है, रैंक कितना आ रहा है, सारे डिटेल आपको कैटेगरीज वगैरह वगैरह एवरीथिंग आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, डिटेल में भरना है और उसके बाद आपको कंफर्म रजिस्ट्रेशन कर लेना है। बस ये आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस हो गया। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट कितना करना पड़ेगा, ऑल इंडिया जो कैटेगरीज है, जो ऑल इंडिया कोटा से आपको आप अपना रजिस्टर करना चाहते हो, ऑल इंडिया सीट आप लेना चाहते हो, तो उस सिचुएशन में दो फीस यहाँ पे आता है। जैसे एक होता है नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फी और दूसरा होता है रिफंडेबल ट्यूशन फी। अब ये रिफंडेबल ट्यूशन फी जो कॉलेज वाला का, ठीक है, अब यहाँ पे जो नॉन रिफंडेबल है वो दोनों आपको नॉन रिफंडेबल एंड रिफंडेबल दोनों एक साथ सबमिट करना है। बात समझ में आ रहा है? नहीं हो रहा है तो वापस आपको दिया जाएगा, उसमें कोई शक वाली बात नहीं है, है ना। सो 15% AIQ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज यहाँ पे फी है। अब यहाँ पे देखो अनरिजर्व सीट जो है, उस अनरिजर्व सीट के लिए यहाँ पे कितना है, वन थाउजेंड रुपीज है। कितना, one thousand rupees. S C S T OBC and PWD के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज ओनली बच्चों, ठीक है। अब रिफंडेबल ये देखो AIQ में यहाँ पे कितना है, अनरिजर्व्ड के लिए टेन थाउजेंड एंड रिजर्व्ड जो आप S C S T OBC and PW, PWD जो है आपका यहाँ पे आपको कितना है, फाइव थाउजेंड है।
अब ये दोनों पैसा मान लो आप अनरिजर्व्ड है तो आपको 11,000 सबमिट करना पड़ेगा। अब रिजर्व्ड है सी एस टी, ओबीसी या पीडब्ल्यूडी तो आपको 5,500 ही आपको जमा करना है। बात समझ में आ रहा है? तो ये पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है और वो पेमेंट ऑनलाइन प्रोसेस है। यहाँ पे आपको credit card, debit card, net banking के थ्रू आपको यहाँ पे जमा करना है बच्चों। तो ये आपको कर लिया। अगर आप ड्रीम्ड यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हो, ड्रीम्ड यूनिवर्सिटी, तो ऑल कैटेगरीज, यहाँ पे कोई कैटेगरी का वो नहीं है, तो 5000 आपको देना है। जो नॉन रिफंडेबल है वो रजिस्ट्रेशन फी है, एंड जो ट्यूशन फी है वो 2 लाख है। दो के बाद पांच शून्य, हाँ तो 2 लाख हो गया। 2 लाख आपको यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। तो टोटल फी ये हो गया। उसके बाद आपका पूरा रजिस्ट्रेशन हो गया। अब आपको चॉइस फिल करना है, आपको कौन सा कॉलेज में जाना है, कहाँ जाना है, वो सारे आपको अच्छे से देना है बच्चों। ऐसा नहीं है कि कोई भी कॉलेज भरते जा रहे हैं भरते जा रहे हैं, आपको पहले एनालाइज करना पड़ेगा, डिटेल आपको समझना पड़ेगा कि कौन सा कॉलेज में आपको जाना है, कौन कौन सा कॉलेज में आपको AIQ के लिए 100% खुला हुआ है, ओपन है, किसमें 50% है, वो सारे डिटेल आपको देखना है एक बार। जो एमसीसी का उसमें आपको वेबसाइट में जाओगे तो आपको एक स्कीम दिया हुआ रहेगा, तो कितना परसेंट सीट है, कितना कितना ओपन है, ये सारे डिटेल आपको उस पेज में दिया हुआ है। 52 पेजेस का है, उसको एक बार डिटेल में पढ़ लेना है, एक ही बार पढ़ना है बस, बाकी कुछ नहीं है, है ना। आ, कि यहाँ पे अगर उस वीडियो में यहाँ पे इंक्लूड करूंगा तो बहुत लंबा चौड़ा वीडियो हो जाएगा, लेकिन आपको मैं बोल रहा हूँ वो आप वहां पे जाके उसको डाउनलोड कर लो और उसको एक बार देख लो बच्चों, ठीक है ना। तो ये अपना हो गया फी के बारे में। चॉइस फिलिंग आपको करना है, चॉइस फिल कर लिया, उसके बाद आपको सीट अलॉटमेंट हो गया, उसके बाद आपको रिपोर्ट करना है। तो रिपोर्ट करते वक्त आपको 7 दिन का समय देता है, 7 डेज का समय दिया गया है। उस 7 डेज में आपको कुछ कुछ डॉक्यूमेंट्स का जरूरत पड़ता है और वो सारे डॉक्यूमेंट्स क्या क्या है बच्चों। सबसे पहले अपना नीट एडमिट कार्ड वो चाहिए होगा, नीट रैंक कार्ड वो भी चाहिए होगा, उसके बाद टेंथ ट्वेल्थ का जो मार्कशीट है सर्टिफिकेट दोनों चाहिए। टेंथ का मार्कशीट जो है वो आपका डीओबी के लिए चाहिए। किसके लिए चाहिए? डीओबी, सॉरी यहाँ पे क्या लिख दिया, डीओबी के लिए चाहिए, डेट ऑफ बर्थ उसको वेरीफाई करना है। उसके बाद आईडी प्रूफ, आप यहाँ पे पैन कार्ड ले सकते हो, आधार कार्ड ले सकते हो, या फिर अपना ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट या मार्कशीट ले सकते हो, और भी कुछ अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स है, पासपोर्ट वगैरह चीजें वो आप दिखा सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे 8 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ बच्चों, 8 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको चाहिए होगा, जो आपने अगर एनटीए का जो फॉर्म फिलअप कर रहे थे, नीट का फॉर्म फिलअप कर रहे थे, वो वाला होगा तो बहुत ही बेहतर है, वही लेके जाना है। अगर नहीं है तो उसको ढूंढो, कहीं से भी निकालो, क्योंकि एडमिट कार्ड के वक्त आपने चिपकाया था ना, तो आपके पास एक दो तो रहा होगा, तो वहां से आप दोबारा फोटो बनवा लो, फिर काम करो। उसके बाद प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर, जो आपको सीट अलॉट किया जाएगा उसका एक लेटर देंगे, तो वो लेटर आप डाउनलोड करोगे और उसको साथ में ले जाना है। उसके बाद जो पीआरसी या डोमिसाइल सर्टिफिकेट, वो सिर्फ स्टेट कोटा के जो एडमिशन लेना चाहते हैं वो फिलहाल अभी आपको नहीं चाहिए, ठीक है। और कैटेगरी सर्टिफिकेट if any अगर आप एप्लीकेबल है, S C, S T, O B C, E W S, anything, तो उस सिचुएशन पे आपको उस सर्टिफिकेट को ले जाना है, वो सबमिट करना है at the time of reporting. आप जब रिपोर्ट करोगे तब। अब तो ये चीज हो गया, आपने रिपोर्ट कर लिया, आपने एडमिशन ले लिया, बाकी काम हो गया।
अब यहाँ पे डिटेल प्रोसेस को हम देखते हैं। अगर मान लो मैं राउंड वन पे गया, मेरे को सीट अलॉट नहीं किया गया, मानो मेरे, मेरे को सीट अलॉट नहीं किया गया, मेरे को सीट नहीं मिला, तो मैं क्या करूंगा? या फिर मेरे को सीट अलॉट किया गया है बट मैं एडमिशन लेना नहीं चाहता, उस कॉलेज मेरे को मजा मजा नहीं आ रहा है, मैं, मैं, मैं सोच रहा हूं कि मेरे को नेक्स्ट अपकमिंग राउंड में मेरे को जाना है, मतलब सेकंड काउंसलिंग में, लाइक सेकंड राउंड में मेरे को जाना है, तो उस सिचुएशन में क्या करूंगा मैं, तो क्या होगा, क्या क्या चीजें होना पड़ेगा, क्या क्या चीजें हमें करना है, वो सारे डिटेल यहाँ पे मैं बताने वाला हूं। वीडियो एंड तक देखना है, बीच में स्किप मत कर लेना, है ना, और दोस्तों को भी शेयर करना जो भी नीट का काउंसलिंग में बैठने वाला है, ठीक है ना। सो अभी देखते हैं, यहाँ पे देखो the process of counselling flow chart, यहाँ पे ए टू जेड डिटेल में। अब लेफ्ट साइड में जो चीजें हैं वो आप खुद करना है, मतलब एक्टिविटीज बाय कैंडिडेट्स, और यहाँ पे एक्टिविटीज बाय एमसीसी, है ना। अब यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करा, ऑनलाइन मेडिकल काउंसलिंग, यहाँ पे आपको जाना है। देखो यहाँ पे M C C dot N I C dot in यहाँ पे क्लिक करना है। फिर आपने रजिस्टर कर लिया, आपने पेमेंट जो भी fee registration and tuition fee दोनों भरना है बच्चों, यहाँ पे देख लेना दोनों भरना है। And submission of choices modify अगर आपको करना कर, कर, करना है तो कर लो फाइनल सबमिशन से पहले। उसके बाद आपको लॉक करना है और लॉक करोगे तो काम बन गया। उसके बाद बच्चों यहाँ पे क्या होगा, फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट। अब ये वाला फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट हो गया, रिजल्ट दे दिया। अगर आपको सीट मिल गया है, यहाँ पे देखो फर्स्ट राउंड, यहाँ पे round one is seat allotted, अगर यस है तो आप क्या करोगे, नो है तो क्या होगा। देखो यस है, हम मान रहे हैं यस हो गया, अपना सीट अलॉटमेंट कर दिया गया। उस सिचुएशन में मेरे को क्या करना पड़ेगा, reported to the allotted institute. बच्चों यहाँ पे आपको अलॉटेड इंस्टीट्यूट में जाना है, एडमिशन फॉर्मेलिटीज को करना है। लेकिन यहाँ पे आपको एक फॉर्म दिया जाता है, वो फॉर्म यहाँ पे willingness as follows, free exit entry option available, यहाँ पे फ्री एग्जिट और एंट्री यहाँ पे अवेलेबल है। अब यहाँ पे देखो विलिंगनेस, ये ऑप्शन में एक फॉर्म दिया जाएगा, वहां पे बोला गया है willingness for upgradation in second round, yes और नो। अगर आप यस करना है तो सीधा आप यहां पहुंच जाओगे, मतलब सेकंड राउंड पे आप पहुंच जाओगे। कहां पहुंच जाओगे, सेकंड राउंड में आप पहुंच जाओगे। अगर आपने नो करा तो अपना काम हुई, अपना पढ़ाई वढ़ाई शुरू कर दिए है ना। Candidates who have willing as yes for upgradation, तो सीधा आप यहां पे पहुंच जाओगे, मतलब सेकंड राउंड का जो अलॉटमेंट सीट आएगा उसमें। लेकिन यहां पे आपको क्या करना है, अगर आपको सीट नहीं मिला या फिर आपको आ, आपने रिपोर्ट नहीं करा तो उस सिचुएशन में क्या होगा, तो यहां पे देखो सेकंड राउंड, यहां पे न्यू रजिस्ट्रेशन, यहां पे देखो न्यू रजिस्ट्रेशन, और यहां पे नीचे भी दिखा रहा है free exit candidates are also eligible for participation in second round, eligibility as mentioned in FAQ। अब FAQ में जाके आप इसको देख सकते हो। बट अगर आपको सीट नहीं मिला या फिर आप आपने रिपोर्ट नहीं करा तो उस सिचुएशन में you are eligible, आप सेकंड राउंड पे सीधा जा सकते हो। अब यहां पे देखो सेकंड राउंड पे जाने के बाद यहां पे क्या होगा, new registration facilities also available for round two. आपको यहां पे अगर आप फ्रेश हो, आपने राउंड वन पे आपने नहीं करा, आपने अप्लाई नहीं करा, आपने ज्वाइन नहीं करा, तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना पड़ेगा, फ्रेश रजिस्टर करना पड़ेगा। अगर आपको round one registered candidate need not to register again and pay again, आपको वो रजिस्ट्रेशन का जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ अपना चॉइस को मॉडिफाई करना है। आप या फिर आप चॉइस को मॉडिफाई करना चाहते हो तो मॉडिफाई करना है, या फिर आप जैसे रखना चाहते हो वैसे रखो, लेकिन आपको पुट करना पड़ेगा। बात समझ में आ रहा है? पुट करना है तो पुराना वाला सब खत्म हो जाएगा, दोबारा आपको भरना पड़ेगा। तो choice submitted in round one will be treated as null और वॉइड, सिंपल है, ये आपको माना ही नहीं जाएगा, खाली पड़ा हुआ रखेगा। तो फ्रेश आपको चॉइस को सबमिट करना पड़ेगा सेकंड राउंड के लिए। तो आपने सेकंड राउंड के लिए आपने अप्लाई करा, चॉइस कर लिया। अब यहाँ पे सेकंड राउंड का जो सीट अलॉटमेंट होना है तो वो सीट अलॉटमेंट भी हो जाएगा। अब यहाँ पे अगेन दो पॉसिबिलिटीज यहाँ पे आ सकता है, आपको सेकंड राउंड पे सीट मिल भी सकता है, नहीं मिल सकता है। अगर बच्चों यहाँ पे मिल रहा है सेकंड राउंड यहाँ पे is seat allotted, तो उस सिचुएशन पे अगर आपको येस आ रहा है तो आप क्या करोगे, सीधा यहाँ पे जाओगे। अगर आपको इस इंस्टीट्यूट में जाना है तो सीधा इंस्टीट्यूट में आपको क्या करना है, भरना पड़ेगा, अपना जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके जाना है, फॉर्मेलिटीज वगैरह आपको फिलअप करना है। लेकिन यहाँ पे आपको नो एग्जिट, वहीं पे आपका खत्म, यहाँ पे आप इस सीट को आप छोड़ नहीं सकते और रिजाइन नहीं कर सकते हो, लीव नहीं कर सकते हो बच्चों की कीप इन माइंड, ठीक है। बट यहाँ पे अगर दो दिन के बाद, दो दिन के अंदर अगर आप अपना जो भी यहाँ पे सीट को छोड़ना चाहते हो, एग्जिट करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन वहां पे कुछ पैसा तो आपको काटेगा। बात समझ में आ रहा है? तो पैसा चलो ठीक है, पैसा काट लिया तो अच्छी बात है, लेकिन आपको निकलने देगा, बट दो दिन के अंदर होना चाहिए। अब अगर रिपोर्ट उपोर्ट कर लिया उसके बाद अगर आप बोलोगे हमको जाना है तो नहीं है, तो उसके लिए बॉन्ड वगैरह अलग चीजें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है candidates joint in second round of all India quota and deemed university, तो इनके लिए आपका यही पे खत्म। अब दूसरा काउंसलिंग के लिए अब एलिजिबल भी नहीं हो, खत्म हो गया आपका। अब अगर आपको सेकंड राउंड पे अगर आपको सीट नहीं मिला, तो मान लो यहाँ पे नहीं मिला, तो आपको क्या है, मॉपअप राउंड में आपको जाना है, मॉपअप राउंड में आपको जाना है। तो मॉपअप राउंड का भी क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या कंडीशंस है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। Eligible for mop up round as mentioned in FAQ, आप एफएक्यू को एक बार चेक भी कर सकते हो। अब यहाँ पे जो एफएक्यू है, यहाँ पे मॉपअप राउंड है, वो किस किस के लिए हो रहा है वो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। देखो यहाँ पे मॉपअप राउंड किन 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 के लिए होने वाला है, देखो यहाँ पे देखो। अब मॉपअप राउंड देखो, central, deemed university, AIIMS, JIPMER only या फिर ईएसआईसी इसके लिए होने वाला है। बाकी ऑल इंडिया कोटा का जो सीट है वो आपको स्टेट कोटा में दिया जाएगा। बात समझ में आ रहा है कि नहीं बोलो? तो अब मान लो आपने रिपोर्ट नहीं करा था, नॉन ज्वाइनिंग वैकेंट सीट जो आ रहा है ऑल इंडिया कोटा का, तो वो सीट आपको सीधा स्टेट कोटा या स्टेट का जो काउंसलिंग होगा वहां पे डायरेक्ट वो दे देगा और बोलेगा कि भैया आप स्टेट वाले अपना जो कैंडिडेट को देना चाहते हो आप दे दो। तो ये एक चीज है। अगर आपको वहां पे सीट नहीं मिला, आप मॉपअप में जाना चाहते हो, तो आपको ऑल इंडिया का जो अलग अलग इंस्टीट्यूट था वो खत्म हो जाएगा, लेकिन ड्रीम्ड यूनिवर्सिटी, एम्स, jipmer वो बचेगा, बाकी कुछ नहीं बचेगा। इवन आपको एएफएमसी भी नहीं बच रहा है यहाँ पे। बात समझ में आ रहा है कि नहीं बोलो? तो यही चीज है यहाँ पे मैं आपको बताना चाह रहा था, थोड़ा आ, सोच समझ के करना है। और उसके बाद मॉप अप राउंड पे हमें कंटिन्यू करना है। नेक्स्ट पेज में हम चलते हैं और इसको मॉप अप राउंड को देखते हैं। तो देखो यहाँ पे mop up round, new fresh registration, eligibility as mentioned FAQ, क्या क्या एलिजिबल है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। फ्रेश चॉइस फिलिंग, अगेन आपको पूरा का पूरा फ्रेशली आपको अगेन चॉइस फिल करना है। और यहाँ पे आप देखो candidates joined in second round of counseling will not be allowed to resign and leave the seat. They will not be allowed in any other counseling. बात समझ में आ रहा है? तो अगर आपने ज्वाइन करा तो उस सिचुएशन में आपको नहीं मिला। No upgradation will be allowed from the second round. आपको ये चीज अब मैं बताना चाह रहा था, आपको यहाँ पे कोई अपग्रेडेशन नहीं मिलेगा। एलिजिबल फॉर एग्जिट, यहाँ पे आपको कुछ पैसा कटेगा, दो दिन के अंदर आप करोगे तो। All candidates upgraded from round one allotted seat in round two but did not report in the college, ये एलिजिबल है। आप देख सकते हो यहाँ पे candidates freshly registered in round two allotted in seat in round two and did not report the colleges. Note यहाँ पे आपको देखना है, ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट नोट है। Candidate allotted the seat in round two and report at college are not eligible to resign and surrender their seat. तो ये चीज आपको देखना है बहुत ही अच्छे से। जो मॉप अप राउंड है उसको मैं और भी डिटेल में आपको बताने वाला हूं, अब देखना उसको बहुत ही अच्छे से मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे आपका रिजल्ट पब्लिश हो जाएगा और आप रिपोर्ट कर लेना अपना ड्रीम्ड यूनिवर्सिटी में, और सीट वैकेंट होगा तो वो इन लोग का ड्रीम्ड यूनिवर्सिटी वाले अपने हिसाब से जिसको देना चाहते हैं वो अपना स्ट्रे जो काउंसलिंग होगा उस हिसाब से दे देंगे। अब देखो यहाँ पे तो फ्लो चार्ट था, अब यहाँ पे देखो मेन राउंड वन पे क्या है, मेन काउंसलिंग यहाँ पे register which include payment, non refundable registration fee and refundable security deposit, जिसको हम लोग ट्यूशन फी बोल रहे हैं। और यहाँ पे आपको चॉइस फिल करना है, लॉक करना है, process of seat allotment of round one publish करेगा वेबसाइट में या फिर आपको मैसेज भी कर देगा, रिपोर्ट करना है आपको राउंड वन के अगेंस्ट में। ये हो गया आपका राउंड वन, मैंने पहले भी बता दिया। राउंड टू में देखो यहाँ पे candidate who register round one and did not get any seat allotted are not required to register again, आपको रजिस्टर करने का कोई जरूरत नहीं है। Fresh new registration for round two for those candidate who have not registered in round one with full payment fee, यहाँ पे आप देख सकते हो have uh, resigned और uh, and uh, non reported round one need not register again. अगर आपने रिपोर्ट नहीं करा तो आपको दोबारा रजिस्टर करने का कोई जरूरत नहीं है, लेकिन आपको फ्रेशली आपको चॉइस डालना है, वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और पब्लिकेशन पब्लिश किया जाएगा वो आपका वो एमसीसी का वेबसाइट में, और रिपोर्ट करना है आपको जो भी रेस्पेक्टिव कॉलेज में आपको मिलेगा तो उस हिसाब से आपको जाना है। बट यहाँ पे ये चीज मेंशन मैंने पहले भी करा था, एंड ऑफ 15% AIQ जो सीट था वो सारे यहाँ पे खत्म हो गया, not allotted या फिर आप देख सकते हो not joined seats to state quota या फिर इंस्टीट्यूशनल कोटा, जो भी अपना सेंट्रल यूनिवर्सिटी या फिर आप देख सकते हो सेंट्रल इंस्टीट्यूट, वहां पे अब इसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा। अब ऑल इंडिया लेवल का जो भी काउंसलिंग था वो दूसरा तीसरा राउंड यहाँ पे नहीं होने वाला है, दो ही राउंड होने वाला है। और दो राउंड में अगर आपको सीट मिला तो अच्छी बात है, अगर नहीं मिला तो वहां पे आपका वो खत्म हो जाएगा, आपको मॉप अप राउंड में आपको जाना है बच्चों। अब यहाँ पे मॉप अप राउंड क्या है, यहाँ पे देखो mop up round only for deemed central universities, ESIC, AIIMS and jipmer के लिए है। बात समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे देखो fresh registration with payment of registration fee for mop up round for the following candidates, those who registered in round 1 and exited availing free exit, उन लोगों के लिए ये क्या है, आप एलिजिबल हो। अब यहाँ पे देख सकते हो who registered in round 2 and exited with, पैसा काट लिया बच्चा, यहाँ पे registered again with payment of fees. अब यहाँ पे देखो however candidates who have already joined and taken admission in round 2 of AIQ deemed central universities, AIIMS, JIPMER will not be eligible to participate in mop up round. आपको अगर एडमिशन मिल गया है तो आप यहाँ पे नहीं जा सकते हो, मॉप अप राउंड पे आपको जाना ही नहीं है। Those who registered but, uh, were not allotted a seat in round 1 and round 2 need not register again. तो ये तीन पॉइंट is very important, दो पॉइंट is very important. यहाँ पे आप देख सकते हो रजिस्टर किया गया है राउंड 1 पे, लेकिन वो फ्री, फ्री एग्जिट कर लिया, राउंड 2 पे वो गया लेकिन वो उसने भी कुछ पैसा देके एग्जिट कर लिया और उसके लिए, बट जिसने एडमिशन ले लिया वो पढ़ रहा है बट वो एलिजिबल नहीं है। Keep it in mind. Fresh choice filling of mop up round, fresh choice आपको करना है, आपको पब्लिश किया जाएगा, रिजल्ट आपको पब्लिश किया जाएगा, आपको रिपोर्ट करना है, बस खत्म। तो ये अपना मॉप अप राउंड है, बस उतना खत्म हो गया। आपको मेरे ख्याल से सारे डिटेल आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा। मैंने आपको जितना अपने हिसाब से कर सका उतना आपको समझा दिया। अगर उसमें कोई डाउट है तो आप मेरे को पूछ सकते हो, कमेंट कर सकते हो, इंस्टा में मैसेज कर सकते हो, एफबी में जा सकते हो, सारे लिंक डिस्क्रिप्शन पे नीचे दिया हुआ रहेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है बच्चों। तो ऑल the best बच्चों, अपना चॉइस को बहुत ही अच्छे से फील करना है। चॉइस के ऊपर बहुत सारे चीजें डिपेंड करेगा, आपका सीट, अ, क्या कहाँ मिलेगा कहीं नहीं मिलेगा, वो सारे चीजें डिपेंड करेगा और, अ, वाइजली सारे चीज करना है बच्चों, ठीक है। All the best.